Film निर्माता Sanjay Leela Bhansali रानी पद्मावती के जीवन पर आधारित एक फिल्म बना रहे हैं जो काफी विवादित हो रही है। जानिए Padmavati के बारे में कुछ बातें। रानी पद्मावती की कहानी साल 1540 में मुगल काल के प्रख्यात कवि मलिक मोहम्मद जायसी द्वारा लिखे गए महाकाव्य में कही गई है। रानी पद्मावती चित्तौड़ के राजा रावल रतन सिंह की रानी थी जो अपने सौंदर्य के लिए बहुत प्रसिद्ध थी। रानी पद्मावती से राजा रावल रतन सिंह ने स्वयंवर प्रतियोगिता जीतकर शादी की थी। पुराने समय में स्वयंवर एक प्रतियोगिता होती थी जो कन्या पक्ष के द्वारा आयोजित की जाती थी। इसे जीतने वाला ही कन्या से विवाह योग्य माना जाता था। राजा रावल रतन सिंह बहुत ही बहादुर राजा थे। उनके दरबार में एक राघव चेतन नामक संगीतकार था जो एक जादूगर भी था। किसी कारणवश राजा रावल रतन सिंह ने उसे देश से निकाल दिया और वह अपने अपमान का बदला लेने के लिए दिल्ली के सुल्तान Alauddin khilji से जाकर मिल गया। उसने राजा रावल रतन सिंह की रानी की सुंदरता के बारे में Alauddin khilji को बताया तो Alauddin khilji के मन में रानी को देखने की इच्छा जाहिर हुई। उसने राजा रावल रतन सिंह को संदेश भिजवाया कि वह रानी पद्मावती को देखना चाहता है, लेकिन रानी ने मना कर दिया। कुछ दिन बाद राजा के कहने पर रानी तैयार हो गई, लेकिन रानी ने एक शर्त रखी कि वह सुल्तान को अपना चेहरा दर्पण में दिखाएंगी। Alauddin khilji तैयार हो गया। जब Alauddin khilji ने रानी का चेहरा देखा तो उसने रानी को अपना बनाने की ठान ली। Alauddin khilji ने राजा रावल रतन सिंह को बंदी बना लिया और यह शर्त रखी कि अगर तुम्हें अपना राजा चाहिए तो रानी पद्मावती को मुझे सौंपना पड़ेगा। राजा की सेना ने ये स्वीकार नहीं किया और Alauddin khilji से युद्ध किया। जब राजा रावल रतन सिंह की सेना हारने लगी तब रानी पद्मावती अपने और अपनी प्रजा की महिलाओं की रक्षा के लिए महिलाओं को साथ लेकर आग में कूद गई थी, जिसे राजपूतों में Johar भी कहा जाता है। Johar आत्मसम्मान की एक प्रथा। Johar एक ऐसी क्रिया थी जिसमें राज्य की हार होने पर स्त्रियां अपनी इच्छा से आग के एक बड़े से कुंड में कूदकर अपनी जान दे देती थी।